दोस्तों में सोरंबली कापसवी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूँ डेली करेंट फिर कुईज में आज हम देखेंगे 29 अगस्त की करेंट फिर को जो कि सभी परिक्साओं के लिए मैथपून रहेगी डेली करेंट फिर कुईज में मैं आपको डेली 10 मिनट में 20 करेंट फिर के कोशन आंसर को कवर कराता हूँ जो कि पूरे दिन की करेंट फिर होती है अगर आप लोग इस वीडियो का नोटिफिकेशन रेगुलर लेना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना आज का हमारा रिविजन कोशन है हाल ही में परधान मंतरी मोधी ने किस राज्य में 11 लाक नई लगपती देदियों को परमान पतर देखकर ससक्त बनाया इस कोशन का अंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बोक्स में बताएंगे शुरू करते हैं आज की करेंट फेर को और पहला कोशन आपकी स्क्रेंड पर है रास्टिय सुरक्षा गार्ड के नए महानदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया तो पहले कोशन का राइट आंसर दोस्तों क्या रहेगा बिल्कुल सही आंसर है B. स्री निवासन यानि कि पहले कोशन का राइट आंसर B हो जाएगा Q2 है केंद्रे मंत्री मंदल ने कितने नए ग्रीन फिल्ड इंडिस्ट्रियल स्मार्ट सिटी को मंजूरी दी है सही आंसर रहेगा दोस्तो 12 को यानि कि C करेक्ट आंसर रहेगा Q3 है अंतरास्टे किर्केट परिशद के नए चेर्मेन कोन बने है Q4 है तीसरे का राइट आंसर रहेगा जैसा यानि कि C सई आंसर रहेगा Q4 है उत्तरपरदेश के लखनाव मंदल के अंतरगत आने वाले कितने रेलवे स्टेशनों के नाम बदले गए है Q4 का राइट आंसर रहेगा दोस्तो C यानि की आठ के तो C करेक्ट आंसर रहेगा Q5 है रेलवे बोर्ड का नया अध्यक्स और मुख्य कारेकारी अधिकारी किसे निक्स किया गया सही आंसर रहेगा 37 कुमार को यानि की B करेक्ट आंसर रहेगा प्यारे दोस्तो अगर आप लोग किसी भी कॉम्परेटिव एक्जाम की चारी करते हैं तो आप हमारी मास्टर पीडियाप ले सकते हैं 170 रुपे की पीडियाप है जिसके अंदर आप सभी को सारी सब्जेक्ट मिल जाते हैं और इस पीडियाप के लिए डिस्क्रिप्शन बोक्स में लिंक दिया गया है जहाँ पर आप किलिक करके पेमेंट करके पीडियाप ले सकते हैं बारकोड से पेमेंट करना है तो इस नंबर पर मैसेज कर लेना बारकोड भी मिल जाएगा चछटा कोशन है केंद्रे मंत्री जोर्ज कुरियन किस राज्य से राज्य सभा के लिए निर्विरोध निर्वाचित हुए है तो जोर्ज कुरियन दोस्तो निर्विरोध निर्वाचित हुए हैं कहां से तो छटे कोशन का राइट आंसर रहेगा मध्या परदेश यानि की बी सही आंसर रहेगा साथवा कोशन है भारतिय इर्टेल ने हल ही में म्यूजिक सहीत अन्य सेवाओं के लिए किसके साथ साज़दारी की है राइट आंसर रहेगा एपल यानि की डी इस दा राइट आंसर कोशन नमबर एट है पेरिश दोजर चोबिस पेरा ओलम्पिक उदगाटन समारों में भारतिय दल के धवजवाह कोन है दोस्तो आठवे कोशन का राइट आंसर रहेगा सुमित अंतिल और भाग्य सिरी जादव यानि की उप्रुक्त दोनों कोशन नमबर नाइन है भारतिय आउटो मोबाइल उद्योग में दोजर पच्चिस तक एक नई छोटी इलेक्ट्रिक कार सामिल होगी उसका नाम क्या है सही आंसर रहेगा रोबिन यानि की बी करेक्ट आंसर हो जाएगा कोशन नमर 10 है हालही में किस देश ने उबर पर 290 मिलियन यूरो का जुर्माना लगाया है सही आंसर रहेगा निदरलेंड यानि की बी करेक्ट आंसर हो जाएगा ग्यारवा कोशन है हालही में किस ने फोर्मूला वन डच ग्रांड प्रीट जीता है सही आंसर हैगा लेडो नौरिस ने यानि की सी करेक्ट आंसर हैगा बारवा कोशन है हालही में किस राज्य सरकार ने आपदा परभावित राज्यों को 40 करोड रुपे की साहिता परदान की है सेशन आपको अच्छा लगे लाइक करते रहेगा और सेयर करना अपने सभी दोस्तों के साथ में ग्रुप्स में चाहे आप किसी भी competitive exam की त्यारी करते हैं ये only top study youtube चैनल पर सुबह साड़े 6 बज़ा आती है वीडियो कि अबल 10 मिनट की वीडियो होती है जरूर देख लिया करें बारवा कोशन का right answer हैगा मध्या परदेश यानि की बी correct answer हैगा कोशन नमबर 13 है हाल ही में किस देश ने अफरीका में महामारी के लिए 10,000 M-pox vaccine की खुराक दान की है right answer हैगा जर्मनी यानि कि C is the right answer कोशन नमबर 14 है हाल ही में M-mohan का निधन हुआ है वे कौन थे सही answer हैगा फिल्म मेकर यानि कि C right answer हैगा कोशन नमबर 15 है हाल ही में होने वाले महिला T20 World Cup में भारतिय टीम का कपतान किसे बनाया गया है सही answer हैगा हर्मन प्रीत को पंदरवे कोशन का right answer B हो सतर्वा कोशन है हाल ही में किस राज्य सरकार ने स्री क्रिशन गमन पत बनाने की घोशना की है सही answer रहेगा राजिस्थान मध्यपरदेश उप्रुक्त दोनों ने सोलवे कोशन का right answer C हो जाएगा सतर्वा कोशन है हाल ही में वैस्विक संपत्ती मुल्य सुचकांक में कौन सिर्स पर रहा है सतर्वे कोशन का right answer हैगा मनीला यानि कि B सही answer हैगा कोशन नमर 18 है हाल ही में पांच वर्स की उम्र में माउंट किली मंजारों पर चड़ने का नया record बनाया है तेगबीर सिंग ने यानि कि B राइट answer हैगा कोशन नमर 19 है हाल ही में किस देश में तीन नए उप परधान मंत्रियों की नियुक्ती हुई है 19 वे कोशन का right answer हैगा वियत नाम यानि कि C right answer हैगा कोशन नमर 20 है हाल ही में मुझूदा वित्यवर्स में देश के कोईला उत्पादन में कितने प्रतिशत की वरधी दर्ज हुई की गई है सही आंसर हैगा 7.12% ही यानि कि B सही आंसर हैगा प्यारे दोस्तों 20 में से कितने सही किये हैं कमेंड वोक्स में अपना स्कोर बता सकते हैं आज का हमारा हुमवर्क का कोशन है भारत के दूसरे 700 मेगावाट के नुकलियर पावर प्लांट के APS4 ने किस राज्य में कारिय करना शुरू किया है इस कोशन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंड वोक्स में बताएंगे इसका सही उत्तर आपको कल की वीडियो में बता जाएगा आज का मारा कोशन अप दे डे है कौन सा जानवर पैदा होने के दो महीने बाद तक सोता रहता है इस question का भी answer सभी को comment box में बताना है 5 second का समय आपको मिलता है सही answer क्या रहेगा कौन सा जानवर पैदा होने के लिए 2 मेनी बाद तक सोता रहता है तो right answer is भालू यानि कि C right answer रहेगा और प्यारे दोस्तों कल का homework का question था हाल ही में कहां विस्व का सबसे बड़ा हीरा मिला है right answer रहेगा C Botswana is the right answer अगर आप लोगों ने अभी तक only top study app नहीं डाउनलोड किया है तो इसको फटाफट डाउनलोड करिए यहाँ पर आपको सभी exams के लिए test series मिल जाती है वो भी सबसे कम price में एक बर विजिट जरूर कर लेना और master pdf नहीं ली है तो 170 रुपीज की master pdf है दोस्तो और जिसमें आपको सारे ही subject मिल जाएंगे पूरी lifetime के लिए pdf का link description box में है बार कोड हमारे whatsapp नमबर पे मिल जाएगा तो आप कैसे भी pdf को ले सकते हैं सेशन आपको पसंद आए तो please like share करना चैनल पर नए है सब्सक्राइब करके बैल एकन को on कर लेना ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो थैंक्यू सो मच बाइबाई everyone take care खाले कि अपना मिलते ना इस class में